हलो फ्रेंट्स विलकम है आपके अपनी यूटूब चैनल नेचरल होम ब्यूटी में तो फ्रेंट्स आज मैं आप लोग को सेर करने वाली हूँ बेशन का फेसपैक जो की हर गरों में ये उपलब्ध होता है फ्रेंट्स और बहुत ही आसानी से बन जाने वाला ये फेसपैक है इसे यूच करके आप अपने चेरे को ग्लोइंग बना सकते हैं और बेदाग बना सकते हैं साथ ही आप अपने इसकिन को फेर भी कर सकते हैं इस फेसपैक से बहुत ही इफेक्टिव है और इसे बनाना बिलकुल आसान है हर कोई बना सकता है जो भी इंगेडियन्स यहाँ पर यूज नहीं किया है बेसन का फेसपेक तो लोग अक्सर यूज करते हैं लेकिन एक बार इस तरह का ट्राइ करके देखिएगा फ्रेंस बहुत ही इफेक्ट मिलता है और यह कैसे लगाना है कैसे यूज करना है सब मैं आप लोग को वीडियो में बताऊंगी तो फ्रेंस मैंने लिया है यह वे सारे इंग्रेंस यह क्या है मैं आप लोग को सब बताती हो सब पहले मैंने लियाए खाली बावल gry और उसमें ऐसे डाला है एक बड़ा चम्मत बैसन तो बैसों जो होता है वह की चेक्ट करने में काफी हीप करता है और साथ ही आपकी चेरे को फेयर भी करता तो आप हम सेकेंड इंगेडियंस ले रहे हैं फ्रेंट्स हल्दी तो यह हल्दी जो होता है वह भी कापी अच्छा होता है आपकी स्किन के लिए आपकी स्किन को फेर करता है साथ ही आपकी स्किन पर बैक्टिरिया आने से रोकता है जैसे की पिंपल्स हो गयरा हो रहे हैं तो जैसे कभी कभी होता है बहुत जादा नहीं होते हैं एक दो निकलते रहते हैं तो इस तरह आप होम रेमेडी तौरा बिल्कुल प्रेंट आप अपने चेहरे को क्लीन फेयर के साथ साथ आफ हेल्थी भी बना सकते हैं तो यहां पर मैं ले रही हूं ही इसकॉस बबार रहें करत wnuk какое एंड़ के लिए आप सवीकला किये डिकन और आप इसकिन पुछ such शाली कंच 07 तो स्कुति धहरएं 3 स्वाइब सकते हैं यह सब्सक्स पार्च अगर आपके पास नहीं एतो आप रोज पूर कंच表 जा कि अप्रन्धुक्ट此 आप online भी purchase कर सकते हो और उसके बाद दूसरी नंबर पर मैंने लिया है aloe vera gel एक चमच तो aloe vera gel यहाँ पर आप plant का भी यूज कर सकते हो तो मैंने तो market का यूज किया है आप market का भी यूज कर सकते हो plant का भी तो अब हम इसमें यूज करने वाले हैं rose water तो rose water जो है friends हम इसी में ही इस pack को बनाएंगे इसमें water का यूज नहीं करेंगे और इसी से बनाएंगे rose water के तो rose water के आप लोग benefit तो जानते ही है कि आपकी skin को hydrate करता है pH level को control करता है साथ ही ये जो है क्लिंजर के रूप में भी बहुत बेश्ट माना जाता है तो फ्रेंट्स हम इसी रोज वाटर में ही इसका पैक बनाएंगे और एलो बेरा का भी मैंने यूज किया है एलो बेरा भी जो है आपकी स्कीन को स्वाप्ट बनाएगा टाइट बनाएगा गलो बनाएगा और साथ ही आपकी स्कीन में गलो बरकरार रहेगा तो इस तरह सारे इंगेडियन्स को मिस करके इस तरह का पैक बनाना है जो कि बहुत जादा ठिक भी नहीं रहेगा और बहुत जादा पतला भी नहीं रहेगा तो वीडियो को मैंने फास्ट कर दिया तो इस तरह आपको अपने जो है क्लीन चेहरे पर लगाना होगा यानि की मेकप वगएरा नहीं होना चाहिए तो बचे हुए पैक को मैंने हाथों में भी लगा लिया है तो फ्रेंट्स इसे जो है फिर आप हैंकी से साप कीजिएगा अच्छे से और साप करने के बाद फिर आप वनली वाटर से भी अच्छे से एक बाद साप कर लीजिएगा उसके बाद मैंने रोजवाटर यूज कर लिया है और रोजवाटर का टोनर और उसके बाद ये मैं लगा रही हूँ पपाया का जल यहाँ पर आप कोई मोस्टराइजर क्रीम भी लगा सकते हो और इस तरह अगर आप नाइट में करते हो तो फ्रेंट बहुत ही अच्छा इफे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नहीं व्यूट्री टिप्स के लिए